अच्छा खोखर साहब अपने बारे में थोड़ा सा तारुफ़ करवा दें ताकि रिकॉर्ड में रहे।
मेरा नाम इरशाद अली खोखर है जी। मैं पाकिस्तान में डायरेक्टर जनरल मिनरल्स हूँ। मैं मुल्क के जो हमारे पॉलिसी अफेयर्स हैं या मिनरल सेक्टर के इंटरनेशनल और नेशनल अफेयर हैं, उनके लिए पाकिस्तान गवर्नमेंट में मैं रिस्पॉन्सिबल हूँ जी सारे सेक्टर का वहाँ पर और मेरा मेन फंक्शन जो हमारे नेशनल और इंटरनेशनल इशू है उनको एड्रेस करना है जी।
अच्छा गोल्ड माइंस के हवाले से सुप्रीम कोर्ट में केस भी है तो अब वो किस स्टेज पे जा रहा है केस?
ये रिको डिका जो प्रोजेक्ट है ना जी, इसके लिए कुछ न्यूज़पेपर में स्टोरीज आई थी 2010 में, तो कई लोगों ने इस पर कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशंस मूव की थी। तो सुप्रीम कोर्ट अभी उनकी हियरिंग कर रहा है और अभी लेटेस्ट उसमें यह है कि गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान ने उनकी जो एप्लीकेशन थी कि हमारे एक्सप्लोरेशन लाइसेंस को माइनिंग लीज में कन्वर्ट कर दिया जाए, तो बलूचिस्तान गवर्नमेंट ने नवंबर 2011 में उसको रिजेक्ट कर दिया था और अभी बाकी उन मामलात पर सुप्रीम कोर्ट में बात हो रही है जी कि अभी ताकि जो कॉन्स्टिट्यूशनल पिटिशंस वहाँ पेंडिंग है उनको डिस्पोज ऑफ किया जाए।
अच्छा खोखर साहब शक की बुनियाद क्या थी इस सारे एग्रीमेंट में? वो कौन सा पॉइंट है जिस पे आप समझते हैं कि पाकिस्तान का नुकसान हो सकता था और सुप्रीम कोर्ट तक ये बात चली?
मेरी नज़र में तो ये मसला पहले भी हाई कोर्ट में बलूचिस्तान में 2007 और 2006 में एग्ज़ामिन हुआ था। उसमें कोई ऐसी ख़ास बातें नहीं थी। ये ज़्यादातर चीज़ों को जो जॉइंट वेंचर एग्रीमेंट है ये बेसिकली गवर्नमेंट ऑफ बलूचिस्तान और जो तैथियन कॉपर कंपनी के दरमियान है। पहले इसकी तैथियन कॉपर कंपनी में ब्रोकन हिल प्रोप्राइटरी ऑस्ट्रेलिया था, उनको रिप्लेस करके बैरिक गोल्ड कनाडा और एंटोफागास्टा चिली के पास उनका शेयर ट्रांसफ़र हो गया 2006 में। तो अगर क्लास बाय क्लास आप चीज़ों को देखा जाए तो बहुत सारी चीज़ें तो देखा जाए कि वो आ, हमारे बलूचिस्तान जो है प्रोविंस उनकी फेवर में भी जाती हैं, लेकिन कोई कुछ ऐसे बातें हो सकती हैं जिसको बहरहाल एग्ज़ामिन करना भी बाकी है और वो सुप्रीम कोर्ट उसको कर रहा है जी।
अच्छा आप समझते हैं कि जितने भी माइंस के हवाले से एग्रीमेंट वगैरह होते हैं वो बिल्कुल ट्रांसपेरेंट होते हैं?
मैं अर्ज़ करूँ जी कि ये पाकिस्तान की हिस्ट्री में एक पहला एग्रीमेंट था मिनरल सेक्टर में। इससे पहले कोई इस किस्म के एग्रीमेंट हुए नहीं और नॉर्मली जो पाकिस्तान में बाकी सेक्टर में एग्रीमेंट होते हैं तो यकीनन ट्रांसपेरेंट होते हैं और गवर्नमेंट और हमेशा ये ख्याल रखती है कि हम हमारे जो नेशनल इंटरेस्ट है उसको अव्वलियत दी जाए और उसमें टोटल ट्रांसपेरेंसी को इंश्योर किया जाए।
अच्छा खोखर साहब जो बैरिक गोल्ड का आपने नाम लिया आप आपके ये नॉलेज में है कि वो बैरिक गोल्ड कंपनी जो है वो ये डेलीगेशन जो है जिसमें आप भी शामिल हैं और वो इसके स्पॉन्सर्स में है?
इस जो कन्वेंशन के?
नहीं, हमें हम हमें तो स्पॉन्सर जो किया है वो इन लोगों ने नहीं किया, हमें स्पॉन्सर किया है वर्ल्ड बैंक ने जी।
अच्छा आपकी बैरिक गोल्ड वालों से भी यहाँ पे मुलाकातें होंगी?
आ, नहीं जी, उनके साथ हमारा कोई ऐसा प्लान नहीं है मीटिंग का जी, क्योंकि हमारे साथ उनके इश्यूज़ हैं एट डिफरेंट इंटरनेशनल और नेशनल लेवल पर इस वक्त जो कि सबजुडिस भी हैं, तो हम लोग मेरा ख्याल है उनके साथ अभी इस पोजीशन में नहीं है कि उनके साथ कोई हम मतलब कि कोई मीटिंग्स करें या।
अच्छा, लेकिन अगर आपको कहा गया और बैरिक गोल्ड वालों ने जो पाकिस्तानी डेलीगेशन है उससे रिक्वेस्ट की कि उनका मौक़िफ़ सुन लें, आप कनाडा के अंदर मौजूद हैं, कनेडियन कंपनी है, तो क्या आप रिफ्यूज़ करेंगे कि आप मीटिंग में जाना चाहेंगे?
मेरी गुजारिश ये है कि जिस सिलसिले में ये प्रॉपर फोरम नहीं होगा कि हम उनके साथ यहाँ पर इस मौजू पर बात करें। इनके साथ हमारी वहाँ पर पाकिस्तान में बात होती रहती है और वो अभी मामला कोर्ट में है तो वहाँ पर बात की जाएगी। यहाँ पर मेरा ख्याल ये हम इस स्टेज पर जबकि मैटर कोर्ट में सबजुडिस है तो हमें कोई नहीं है कि हम जगह जगह इन बातों को डिस्कस करें।
लेकिन आपने कभी बैरिक गोल्ड का मौक़िफ़ सुना है कि वो क्या वो उनका क्या ख़्याल है इस सारे केस के हवाले से?
जी हाँ, वो पाकिस्तान में हमारे पास कई साल से हैं और हमारे साथ उनकी मीटिंग्स होती रहती हैं और हमें उनके उन्हें हमारे मौक़िफ़ का पता है, हमें उनके मौक़िफ़ का बड़ी अच्छी तरह पता है और बहुत इंटरेक्शन रहा है जी इनका और government of Pakistan, government of Balochistan का और टेथियन कॉपर कंपनी का, और ये पार्टनर है टेथर टेथियन कॉपर कंपनी में, इनके नुमाइंदे बंदे वहाँ पाकिस्तान आते रहते हैं।
अच्छा, आप डायरेक्टर जनरल हैं, कभी आपको एहसास हुआ कि इस केस में आपको कोई पॉलिटिकल प्रेशर का सामना करना पड़ा हो?
नहीं जी, मुझे कभी किसी ने इस बारे में आ, मतलब कि मैं इस बात को हल्फन कहता हूँ कि मुझे कभी किसी ने इस बारे में कोई हल्फन कभी कोई प्रेशर किसी ने नहीं डाला कि इसको यूँ करें या यूँ करें, बल्कि हमने हमेशा ये बैरिक गोल्ड को भी ये समझाया कि मुल्क की जो हमारे मुल्क में पॉलिसियाँ या हमारे रूल्स हैं, आप उनकी रिस्पेक्ट करें, आप उनमें कोई किसी किस्म की रिलैक्सेशन ना सीक करें, कभी आप उनमें कोई कंसेशन सीक ना करें, ताकि आप एक बिल्कुल ये जो जो भी कोई एग्रीमेंट्स हों वो सस्टेनेबल हों, ट्रांसपेरेंट हों और ओपन और फेयर हों, दुनिया उसको देखे ये कि किस किस्म के एग्रीमेंट हैं और हमारा मुल्क जो पाकिस्तान है उसके मिनरल सेक्टर में आप इस तरह से काम करें कि जो हमारी रूल्स और पॉलिसीज़ हैं उसके मुताबिक चलें, हमसे कोई किसी किस्म की रिलैक्सेशन एक्सपेक्ट ना करें।
सही है। अच्छा, ये जो डेलीगेशन है, आप समझते हैं कि पाकिस्तान को फ़ायदा पहुंचेगा या सैर तफरी करके डेलीगेशन वापस चला जाएगा?
देखें जी, ये यकीनन एक ऐसे मौके पर डेलीगेशन आया है कि जब दुनिया का सबसे बड़ा यहाँ पर माइनिंग शो हो रहा है। ये माइनिंग का सबसे बड़ा इवेंट है दुनिया में, जो टोरंटो में ये पीडीएसी का जो कन्वेंशन है, तो ऐसे मौके में आया, यकीनन इसमें सैर तफरी का तो एलिमेंट नहीं होना चाहिए। इससे ये पाकिस्तान में हमें ये एक फ़ायदा होगा, ये डेलीगेशन को एक इंटरेक्शन का मौका मिलेगा, उन्हें ये देखना देखेंगे कि दुनिया में मिनरल सेक्टर में क्या क्या इनिशिएटिव्स हो रहे हैं, दुनिया में मिनरल सेक्टर में क्या क्या इस वक्त एक्टिविटीज़ ऑन है और किस किस तरह की टेक्नोलॉजी इस सेक्टर में आई है। तो उससे इस इंटरेक्शन से कम अज़ कम हमें कैपेसिटी बिल्डिंग के लिए हमारे पाकिस्तान में बड़ी मदद मिलेगी।
Thank you sir.